Welcome to UPSC exam prep. आज है 3 दिसंबर 2023 और स्वागत है आपका Current Affairs News Discussion में। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला आर्टिकल है, अभी कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन ने मिलेट के लिए वैश्विक मानक स्थापित करने के लिए भारत के प्रस्ताव का समर्थन किया है। तो अभी ये चर्चा में तभी अब इसको देखते हैं। सीएसी ने मिलेट्स पर वैश्विक मानकों के लिए भारत के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इन मानकों में रागी, सांबा, कोदो मिलेट, चीना और कुटकी के लिए मानकों का, को समूह मानक के रूप में शामिल किया गया है। ये समूह मानक खाद्य संरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी F S S A I FSSAI के निर्ध-, ने निर्धारित किए हैं। ये मानक 15 प्रकार के मिलेट्स के लिए हैं। नमी की माला, यूरिक एसिड की मात्रा जैसे 8 गुणवत्ता आधारित मानदंड आधा-, इन पर निर्धारित करते हैं। ये मानक निर्धारण संबंधी ये पहल अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स वर्ष के आयोजन के अनुरूप है। भारत ने मिलेट्स के पोषण और स्वास्थ्य संबंधी गुणों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए भी ये वैश्विक मानक संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत किया है। मिलेट्स छोटी व गोल बीज वाली वार्षिक रूप से उगाई जाने वाली घासों के सामूहिक समूह है। इन्हें मुख्यतः समशीतोष्ण, अ, उ-, उपोष्णकटिबंधीय और उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों, अ, के शुष्क क्षेत्रों में सीमांत भूमि पर उगाया जाता है। इन्हें पोषक अनाज के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि ये मानव शरीर की कार्यप्रणाली के लिए आवश्यक अधिकतर पोषक तत्व प्रदान करते हैं। कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन के बारे में देख लेते हैं। तो यह एक अंतर्राष्ट्रीय खाद्य मानक निर्धारण निकाय है। इसकी स्थापना विश्व स्वास्थ्य संगठन और खाद्य एवं कृषि संगठन ने संयुक्त रूप से की थी। इसका मुख्यालय रोम, इटली में है और ये भारत सहित इसके एक सौ नवासी सदस्य हैं। इसका उद्देश्य उपभोक्ताओं के स्वास्थ्य की रक्षा करना और खाद्य पदार्थों के व्यापार में उचित व्यवहार सुनिश्चित करना है। कोडेक्स एलिमेंटेरियस यानी सी ए सी, सी द्वारा अपनाए गए मानकों, दिशा निर्देशों और कोडेक्स ऑफ प्रैक्टिस का एक संग्रह है। कोडेक्स एलिमेंटेरियस को फूड कोड भी कहा जाता है। कोडेक्स मानक एक स्वैच्छिक है। W H O, W T O का सैनिट-, सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी उपायों के उप-, उपयोग का समझौता अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, व्यापार व व्यापार के निवदा-, विवाद निपटान के लिए भी कोडेक्स मानक, मानकों का निर-, दिशा निर्देश एवं सिफारिश को मान्यता देता है। डब्ल्यू टी ओ का एस पी एस तीन अंतर्राष्ट्रीय मानक निर्धारित संगठनों को मान्यता देता है। इन संगठनों को थ्री सिस-, सिस्टर्स के रूप में भी जाना जाता है। ये संगठन, ये हैं निम्नलिखित हैं, तो इसमें, खाद्य सुरक्षा के लिए कोडेक्स और पादप स्वास्थ्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय पादप संरक्षण अभिसमय और पशु स्वास्थ्य के लिए विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन, ये इसके तीन संगठन हैं। हमारा अगला आर्टिकल है संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अभिसमय ने अभी गोल, ग्लोबल ड्राउट्स इस स्नैपशॉट 2023 रिपोर्ट जारी करी है इसके बारे में, तो आइए देख लेते हैं। अभी संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण रोकथाम अभिसमय यानी U U N C C D ने उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में संपन्न हुए थे। ये पृथ्वी शिखर सम्मेलन में अपनाए गए तीन अभिसमयों में से एक है। अन्य दो अभिसमय संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन फ्रेमवर्क और संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता अभिसमय है। रिपोर्ट के इसके मुख्य बिंदुओं पर नज़र डाल लेते हैं तो दुनिया में 1.84 मिलियन लोग सूखे से प्रभावित हैं। इसमें से पचासी परसेंट लोग निम्न या मध्यम आय वाले देशों में रहते हैं। मतलब बहुत जो एक बहुत बड़ा हिस्सा जो या तो निम्न आय वाले देश हैं या मध्यम आय वाले देश हैं उसमें रहते हैं जो इससे प्रभावित है। जलवायु परिवर्तन से उत्पन्न हुई आपदाओं की वजह से पुरुषों की तुलना में महिलाओं और बच्चों की मृत्यु होने की संभावना चौदह गुना अधिक है। मानव जनित कारणों से बार बार चरम स्तर पर सूखा पड़ रहा है। मानव जनित कारणों में भूमि उपयोग में परिवर्तन, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, जल की खपत में वृद्धि आदि ये कुछ ऐसे चीज़ें शामिल हैं। इस रिपोर्ट में U N C C D ने तेहरा लाभांश प्राप्त करने के लिए वैश्विक सूखा लचीलापन की आवश्यकता को रेखांकित किया है। इसमें शामिल है तो इसमें <clears throat> कौन-कौन शामिल है, जैसे कि भविष्य में होने वाले नुकसान से बचना, जोखिम कम करना, उत्पादक उत्पादकता में वृद्धि करना और नवाचार को बढ़ावा देना तथा <clears throat> कई तरह के सामाजिक एवं पर्यावरणीय सह लाभों को भी बढ़ावा देना है। वैश्विक सूखा लचीलापन के लिए कुछ सिफारिशें करी गई हैं। उसमें जैसे कि भूमि पुनर्सुधार करना और सतत प्रबंधन पर ध्यान देने की ज़रूरत है। प्रकृति के अनुकूल कृषि तकनीकें जैसे सूखा प्रतिरोधी फसलों की जैसे ज़्यादातर की, की जाएँ, इसमें कुशल सिंचाई विधियों और मृदा संरक्षण को भी अपनाने की आवश्यकता है। आपदा के लिए तैयार रहने और अग्रिम चेतावनी प्रणाली विकसित करने की भी ज़रूरत है। ज्ञान हस्तांतरण यानी जो नॉलेज का ट्रांसफ़र है उसका उसको बढ़ाने की ज़रूरत है। संसाधन जुटाने की सुविधा के लिए क्षेत्रीय पहलों को भी समेकित किया जाना चाहिए। शुरू की गई कुछ पहलें तो इसमें वैश्विक स्तर पर जो मतलब ये तो और ये सभी के लिए लागू हैं जो वैश्विक स्तर पर शुरू की गई पहले में U N C C D द्वारा संचालित drought initiative, international drought resilience alliance आदि इसके लिए शुरू करा गया है। भारत में राष्ट्रीय हरित भारत मिशन जलवायु परिवर्तन पर भी राष्ट्रीय कार्य योजना तैयार भारत ने भी की है।
और ये जब सूखा पड़ता है तो उसके प्रभाव क्या होते हैं? तो सूखा पड़ने से खाद्य सुरक्षा में कमी आती है, जिससे अकाल, भुखमरी आदि जैसी समस्याएँ देखी जा सकती हैं। और इससे जो व्यवस्था आधारित जो प्रवासन या प्रजातियों की विलुप्ति होती है। जैसे जब सूखा पड़ता है तो जब लोगों के पास खाने के लिए नहीं होता है तो लोग एक, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए मजबूर होते हैं, तो अवैध प्रवासन होता है। और जो जो भी वनरेबल प्रजातियाँ होती हैं उनको जब पानी और खाने को कुछ नहीं मिलेगा तो उनकी भी मृत्यु होने लगती है, इससे वो भी विलुप्ति के कगार पर चले जाते हैं। लंबे समय के लिए वनस्पति और कृषि उत्पादकता में भी कमी आती है। जब सूखा नहीं पड़ेगा तो पेड़ पौधों को पानी नहीं मिलेगा तो वो सूख जाएंगे, और जो खेती खेती में जो भी होगा उसमें अगर होगा भी तो लाग बहुत कम उत्पादकता होगी कृषि में। और प्राथमिक ऊर्जा उत्पादन के समक्ष भी खतरा उत्पन्न होता है। जब सूखा पड़ता है तो जैसे बिजली पानी से बनती है, और जब पानी नहीं होगा तो बिजली कहाँ से उत्पादन होगी? जब बिजली नहीं उत्पादन होगी तो ऊर्जा की समस्या वो पैदा होगी। और इसमें वनों की कटाई में भी बढ़ोतरी होती है। जब जो भी जब सूखा पड़ता है तो जब लोग अपनी ज़रूरतों के लिए कुछ ना कुछ तो करते ही हैं, तो उससे वनों की कटाई आदि पर भी प्रभाव पड़ता है। हमारा अगला आर्टिकल है वियना में आयोजित इंटरपोल की इक्यानवीं महासभा की बैठक में इंटरपोल की अभी शताब्दी वर्षगांठ मनाई गई है। तो अभी इसके बारे में देख लेते हैं, वियना में आयोजित इंटरपोल की इक्यानवीं महासभा की बैठक। तो अभी अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन यानी इंटरपोल की स्थापना ये उन्नीस सौ तेईस में की गई थी। इसका मुख्यालय फ्रांस के लियोन में स्थित है। ध्यान रखना, ये फ्रांस के लियोन में स्थित है। इसकी स्थापना विश्व को सुरक्षित जगह बनाने में अलग देशों की पुलिस को से मिलकर कार्य करने में मदद करने के लिए की गई थी। अब इंटरपोल के बारे में देख लेते हैं। तो इंटरपोल ये भारत सहित इसके कुल एक सौ छियानवे सदस्य देश हैं। इसकी संरचना तो इसमें महा इस महासभा में ये नीतिगत, वित्तीय व अन्य मुख्य विषयों पर निर्णय निर्णय लेने वाला सर्वोच्च शासी निकाय है। इसकी बैठक प्रतिवर्ष आयोजित की जाती है। इसमें इसके महासचिवालय के बारे में देख लेते हैं। तो ये अंतर्राष्ट्रीय पुलिसिंग संबंधी कार्यों में सदस्य देशों का सहयोग करने के लिए इंटरपोल के दैनिक कार्यों का भी समन्वय समन्वय करता है। कार्यकारी समिति, तो ये समिति महासभा द्वारा निर्वाचित तेरह सदस्यों से बनी होती है। इसमें एक अध्यक्ष और तीन उपाध्यक्ष तथा चार अलग क्षेत्रों के नौ प्रतिनिधि शामिल होते हैं। राष्ट्रीय केंद्रीय ब्यूरो यानी एनसीबी, ये प्रत्येक सदस्य देशों में इसका एक राष्ट्रीय केंद्रीय ब्यूरो होता है। उदाहरण के लिए भारत में केंद्रीय जांच ब्यूरो एनसीबी की भूमिका निभाता है। ये एनसीबीज इंटरपोल की सभी गतिविधियों का समन्वय करती है। इंटरपोल के मुख्य कार्य क्या होते हैं? तो इंटरपोल के कार्यों में ये चार वैश्विक अपराधों से निपटने में देशों की मदद करता है। ये अपराध हैं आतंकवाद, साइबर अपराध, संगठित अपराध तथा वित्तीय अपराध और भ्रष्टाचार रोधी कार्रवाई। इनसे निपटने के लिए ये विश्व मतलब वैश्विक स्तर पर ये मदद करता है।
ये अपराधों और उनके संलिप्त अपराधियों के बारे में जानकारी से संबंधित पुलिस डेटाबेस का प्रबंधन करता है। इन जानकारियों में अपराधियों के नाम, उनकी उंगलियों के निशान, नकली पासपोर्ट की भी जानकारी इत्यादि कुछ शामिल होती है। एक ये हमेशा मतलब ट्वेंटी फोर इंटू सेवन नामक संचार one twenty four into seven नामक ये संचार प्रणाली के माध्यम से ये सदस्य देशों को डेटा रियल टाइम आधार पर प्राप्त करते हैं। ये विविध मामलों पर अलग-अलग रंगों के नोटिस जारी करते हैं, जो अभी हम नीचे देखेंगे। ये पुलिस अधिकारियों को भी प्रशिक्षण प्रदान करते हैं। अब ये जो जैसे जो विविध मामलों में जो अलग-अलग रंगों के नोटिस जारी करते हैं उसके बारे में देख लेते हैं, जिससे कि इसमें अलग-अलग रंगों के आधार पर नोटिस जारी करते हैं, उसमें दिया गया है इसमें। तो ये रेड कॉर्नर नोटिस जारी करता है इंटरपोल, तो ये उन व्यक्तियों के लिए होता है जो जो वांटेड व्यक्ति की अवस्थिति का पता लगाते हैं इसको जारी करने के बाद, और उसे गिरफ्तार करने के लिए ये रेड कॉर्नर नोटिस जारी करते हैं। येलो नोटिस होता है, ये जो गुमशुदा लोग होते हैं उनका पता लगाने के लिए येलो जो नोटिस जारी किया जाता है। ब्लैक नोटिस ये अज्ञात शवों की पहचान करने के लिए जारी किया जाता है। पर्पल नोटिस ये अपराधियों द्वारा जो अपराध करने के तरीकों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए जारी किया जाता है पर्पल नोटिस। और स्पेशल नोटिस, तो स्पेशल नोटिस ये उन व्यक्तियों के समूहों के लिए जारी किया जाता है जिन पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने प्रतिबंध लगाया हो। अब आइए देख लेते हैं हमारा अगला आर्टिकल। तो हमारा अगला आर्टिकल है रक्षा अधिग्रहण अधिग्रहण परिषद के बारे में। तो अभी हाल ही में रक्षा अधिग्रहण परिषद ने two point two three lakh crore रुपए की राशि के विभिन्न पूंजी अधिग्रहण प्रस्तावों के लिए आवश्यकता की स्वीकृति को मंजूरी दी है। रक्षा अधिग्रहण परिषद के बारे में तो ये डीएसी खरीद पर रक्षा मंत्रालय का सर्वोच्च निर्णय लेने वाला निकाय है। इसका उद्देश्य सशस्त्र बलों को अनुमोदित आवश्यकताओं की शीघ्र खरीद सुनिश्चित करना होता है। इसका गठन 2001 में कारगिल युद्ध जो 1999 में हुआ था, इसके बाद राष्ट्रीय सुरक्षा प्रणाली में सुधार पर मंत्री समूहों की सिफारिशों पर किया गया था। इसके संगठन में रक्षा मंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं डीएसी के, और सदस्य इनके सदस्यों में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ होते हैं और यानी सीडीएस, और थल सेना, नौसेना और वायु सेना के जो प्रमुख होते हैं वो भी इसमें शामिल होते हैं। इसका कार्य क्या होता है, तो ये इसके कार्यों में ये रक्षा बलों के लिए पंद्रह वर्षीय दीर्घकालिक एकीकृत परिप्रेक्ष्य योजना को सैद्धांतिक मंजूरी देते हैं, दे, देने हैं इसके मतलब उद्देश्य, और अधिग्रहण प्रस्तावों की आवश्यकता की स्वीकृति एवं समझौता करना इसका उद्देश्य है। खरीद खरीदें और बनाए और बनाए से संबंधित अधिग्रहण प्रस्तावों को वर्गीकरण करता है।
यह एकल विक्रेता मंजूरी से संबंधित मुद्दों पर भी गौर करता है और ये 300 करोड़ रुपए से अधिक के अधिग्रहण प्रस्तावों से संबंध में ऑफसेट प्रावधानों के संबंध में भी निर्णय ले सकता है। अधिग्रहण प्रस्तावों की खरीद और बनाए जो श्रेणी के तहत प्रौद्योगिकी के हस्तांतरण संबंध में भी ये निर्णय ले सकते हैं। फील्ड परीक्षण का मूल्यांकन भी करता है। ये इसके कुछ कार्य हैं। हमारा अगला आर्टिकल है कलबेलिया नृत्य के बारे में। तो आइए देख लेते हैं। कुछ इस तरह से कलबेलिया नृत्य किया जाता है। जब कलबेलिया नृत्य करते हैं लोग तो इस तरह से कुछ इनकी मुद्रा होती है। अभी हाल ही में राजस्थान अंतर्राष्ट्रीय लोक महोत्सव के दौरान कलाकारों ने कलबेलिया नृत्य प्रस्तुत किया। तो कलबेलिया नृत्य के बारे में देख लेते हैं। ये भारत के राजस्थान राज्य का एक लोक नृत्य है और इसे सपेरा डांस या स्नेक चार्मर डांस जैसे नामों से भी जाना जाता है। ये विशेष रूप से कलबेलिया नामक राजस्थानी जनजाति द्वारा किया जाता है। इस नृत्य की लोकप्रियता दुनिया भर में इतनी है कि राजस्थान का कलबेलिया नृत्य और गीत अब वर्ष 2010 में यूनेस्को की मान्यता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में है। कलबेलिया नृत्य में पुरुष विभिन्न पारंपरिक वाद्य यंत्र बजाते हैं और महिलाएँ इसमें नृत्य करती हैं। ये सभी राजस्थानी नृत्यों में से सबसे कामुक नृत्यों में से एक है। इस नृत्य शैली में मुख्य कलाकार महिला नर्तक होती है, जो नागिन की गतिविधियों की नकल करते हुए नृत्य करती है और घूमती है। नर्तक चमकीले रंग के स्कर्ट, ब्लाउज और भाषा आभूषण भा, सॉरी भारी आभूषण पहनते हैं। वाद्य यंत्र में इसमें क्या प्रयोग होता है? तो पुरुष संगीतकार आमतौर पर ढोल, जो एक ड्रम की तरह होता है, पुंगी, जो एक सपेरे का पाइप होता है उसको पुंगी बोलते हैं, और खंजरी, जो एक डफ, जो डफली होती है बजाने वाली, उसको बजाते हैं। हमारा अगला आर्टिकल है कोले लिथिएसिस के बारे में। तो आइए देख लेते हैं। अभी एक हालिया एक अध्ययन में सीरम लिपिड और लिपिड संशोधित लक्ष्य और कोलेलिथिएसिस के बीच जटिल संबंधों पर प्रकाश डाला गया है। तो तभी ये चर्चा में देखते हैं। तो ये कोलेलिथिएसिस, ये पित्ताशय में पथरी होने में की स्थिति में स्थिति को कोलेलिथिएसिस कहा जाता है। ये एक सामान्य हेपेटोबिलरी स्थिति है जो ज़्यादातर पश्चिमी देशों की आबादी को प्रभावित करती है। ये कोलेजनी कोलेजनियो कार्निसोमा के लिए एक प्रमुख जोखिम कारक है, जो एक प्रकार का पित्त नली का कैंसर है। पित्ताशय की पथरी पित्ताशय में निर्मित पाचन द्रव्य का कठोर जमाव है। पित्ताशय एक छोटा नाशपाती के आकार का एक अंग होता है जो यकृत के नीचे स्थित होता है। ये यकृत द्वारा निर्मित पित्त रस को संग्रहित करता है। पित्त रस का कोलेस्ट्रॉल, पित्त लवण और बिलीरुबिन से बना एक पाचन तरल पदार्थ है और वसा के पाचन में सहायता हेतु ये सिस्टिक वाहिनी और सामान्य पित्त नलिकाओं के माध्यम से ये छोटी आंत में छोड़ा जाता है।
इसके कारण क्या होते हैं? तो इसमें कोलेलिथियसिस का सटीक कारण पूरी तरह से कोई अभी स्पष्ट नहीं है, लेकिन ये आमतौर पर पित्ताशय की जो सामग्री उसमें अंदर होते हैं उसके भीतर एक रासायनिक असंतुलन के कारण होता है, जिससे पित्त में बहुत अधिक कोलेस्ट्रॉल और बिलीरुबिन होता है। लक्षण इसके क्या होंगे? तो इसके सबसे सामान्य लक्षण इसमें पेट दर्द होता है और ऊपरी दाएँ या मध्य पेट में स्थानीयकृत होता है। उपचारों में तो इसके इलाज की दवाओं और प्रक्रियाओं के लिए इसका इससे उसका इसका उपचार किया जा सकता है। हमारा अगला आर्टिकल है अज्योति थास थास पं, पंडितार के बारे में। तो आइए देख लेते हैं। अभी हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने चेन्नई के गांधी मंडपम मंडपम में एक दलित अधिकार दलित समाज सेवी थे और जो जाति व्यवस्था का विरोध करते करने वाले कार्यकर्ता थे, जो कार्यकर्ता हैं अयोती थास पंडिता पंडितार, इनकी मूर्ति स्थापित की है। तो इनका इनके बारे में देख लेते हैं। तो इनका जन्म 20 मई 1875 को मद्रास प्रेसिडेंसी में हुआ था। ये प्रमुख जाति विरोधी कार्यकर्ता और सिद्ध चिकित्सा के मतलब ज्ञाता थे। ये आदिवासी लोगों के साथ जुड़ाव आयोजित आयो अयोती था, थास ने 1870 के दशक में नीलगिरी पहाड़ियों में एक टोडा और अन्य जनजातियों की स्वतंत्रता आंदोलन के लिए एक दुर्जय ताकत के रूप में संगठित संगठित किया था। इन्होंने 1876 में अद्वैदांत सभा की स्थापना की और एक रेव जॉन रथिना के सहयोग से ये द्रविड़ पांडियन नामक एक पत्रिका भी इन्होंने शुरू की थी। इन्होंने अठारह सौ इक्यानवे में रेटा मलाई श्रीनिवासन के साथ मिलकर द्रविड़ महाजन सभा का भी स्थापना की। इन्होंने मद्रास में शाक्य बौद्ध सोसाइटी की स्थापना की, जिसकी शाखाएँ संपूर्ण दक्षिण भारत में हैं, मतलब थी। शाक्य बौद्ध सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ अट्ठानवे में हुई थी, जिसे भारतीय बौद्ध संघ के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने समाज के कामकाज का प्रबंधन और समन्वय के लिए 1907 में एक साप्ताहिक पत्रिका तमीजान भी शुरू की थी। हमारा अगला आर्टिकल है गजराज सुरक्षा के बारे में। तो आइए देख लेते हैं। अभी भारतीय रेलवे ने पटरियों पर हाथियों से होने वाली जो दुर्घटनाओं को रोकने के लिए गजराज नामक एक अत्याधुनिक तकनीकी पेश की है। तो जैसे ट्रेन आ रही होती है और हाथी निकलते हैं तो कभी-कभी हाथी कट जाते हैं, तो अभी इसको ही देखते हुए ये गजराज नामक अत्याधुनिक तकनीकी पेश की गई है। ये रेलवे ट्रैक के करीब जो आने वाले हाथियों का पता लगाने के लिए एएसआई आधारित एल्गोरिदम और संवेदनशील ऑप्टिकल फाइबर केबल के नेटवर्क का उपयोग करता है। इसका उद्देश्य ट्रेन दुर्घटनाओं के परिणाम स्वरूप जो हाथियों की मृत्यु हो जाती है उसका समाधान करना है। ये गजराज सुरक्षा पटरियों पर हाथियों की आवाजाही से उत्पन्न जो दबाव तरंगों को महसूस करता है। जैसे ही हाथी चलते हैं ये ऑप्टिकल फाइबर उनके कदमों के कारण होने वाले कंपन का पता लगाते हैं।
ये कंपन ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क के भीतर संकेतकों को ट्रिगर करते हैं, जिससे सिस्टम ट्रैक पर उनके आगमन से 200 मीटर पहले तक हाथियों की उपस्थिति की पहचान करने में ये सक्षम होता है। ओएफसी आधारित घुसपैठ जांच प्रणाली, ये पटरियों किस पटरियां किसी किसी भी गतिविधि का पता चलने पर स्टेशन मास्टरों को अलार्म भेजकर काम करती हैं। ये नेटवर्क को इस तरह से डिजाइन किया गया है इसको कि ये पृथ्वी सॉरी किया गया है कि ये हाथी की गतिविधियों को बहुत सटीकता से ट्रैक कर सकता है और ये पास के स्टेशन मास्टरों को इसकी रिपोर्ट भी कर सकता है। इससे उन्हें प्रभावित क्षेत्रों में लोकोमोटिव ड्राइवरों को तुरंत सूचित करने की भी अनुमति मिलती है। ये त्वरित संचार सुनिश्चित करता है और ट्रेनों को धीमा या रोका जा सकता है, जिससे हाथियों के साथ संभावित टकराव से को रोका जा सके। भारतीय रेलवे ने इस प्रणाली को पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, आसाम, केरला, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में और तमिलनाडु में शुरू करने की योजना बना रहा है। हमारा अगला आर्टिकल है अभ्यास मिलन के बारे में, तो आइए देख लेते हैं। अभी अभ्यास मिलन का अगला संस्करण फरवरी 2024 में आयोजित होने वाला है, तो तभी इसके बारे में आया है आर्टिकल, देखते हैं। ये अभ्यास मिलन एक द्विवार्षिक बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है जो उन्नीस सौ पचानवे में शुरू किया गया था। तब इसका दायरा और पैमाने का तब काफ़ी बढ़ गया है और ये भारत द्वारा आयोजित सबसे बड़ा अभ्यास बन गया है। उन्नीस सौ पचानवे में संस्करण में केवल चार देशों अर्थात इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड की भागीदारी के साथ शुरू किया गया था। तब से इस अभ्यास में प्रतिभागियों की संख्या और अभ्यास की जटिलता के मामले में तेजी से बदलाव आया है। मूल रूप से भारत की लुक ईस्ट पॉलिसी के अनुरूप कल्पना की गई थी कि मिलन आगामी वर्षों में भारत सरकार की एक्ट ईस्ट पॉलिसी और क्षेत्र के सभी के लिए सुरक्षा और विकास पहल के साथ विस्तार हुआ है, जिसमें मित्रवत विदेशी देशों की भागीदारी शामिल है। मिलन 24 का मध्य योजना सम्मेलन इस वर्ष अक्टूबर में आयोजित किया गया था। विशाखापत्तनम में आयोजित मिलन के पिछले संस्करण में 40 से अधिक देशों ने भाग लिया था। अब देखते हैं सागर पहल क्या है। तो ये एक भारतीय विदेश नीति सिद्धांत है जिसे 2015 में पेश किया गया था। सागर का उद्देश्य भारत और उसके पड़ोसी देशों, विशेषकर हिंद महासागर क्षेत्र में सहयोग और आपसी विश्वास को बढ़ा बढ़ाना है। सागर नीति में कई घटक हैं जिससे समुद्री सुरक्षा और सुरक्षा सुनिश्चित करना, सतत विकास और आर्थिक विकास को बढ़ावा देना, संयुक्त राष्ट्र के बीच संयुक्त राष्ट्र सॉरी राष्ट्रों के बीच सांस्कृतिक और लोगों से जो तो पीपल टू पीपल के बीच मतलब कनेक्ट होना और उनको मजबूत करना आदि शामिल है।
हमारा अगला आर्टिकल है हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज योजना के बारे में। तो अभी भारत ने हाइड्रोजन फॉर हेरिटेज योजना का कार्यान्वयन के लिए हाइड्रोजन ट्रेनों के निर्माण में हेतु वैश्विक कंपनियों को आमंत्रित करने का प्रस्ताव किया है। तो अब इस योजना के बारे में देख लेते हैं। इसकी घोषणा केंद्रीय बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में की गई थी और इसके तहत भारतीय रेलवे ने 35 हाइड्रोजन ट्रेन चलाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। इसके अलावा भारतीय रेलवे मौजूदा डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स मल्टीपल यूनिट में हाइड्रोजन फ्यूल सेल का रेट फिटमेंट करेगी। हाइड्रोजन फ्यूल सेल बिजली का उत्पादन करने के लिए हाइड्रोजन और रासायनिक ऊर्जा का उपयोग करते हैं। इसके लाभ क्या होंगे? तो इसमें हर हरित परिवहन प्रौद्योगिकी को बढ़ावा मिलेगा और साथ ही शून्य कार्बन उत्सर्जन लक्ष्यों की भी प्राप्ति करने में मदद करेगा। अगला है हमारा आर्टिकल काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। तो अभी हाल ही में असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में एक सींग वाले गेंडे की मौत हो गई है, तभी ये चर्चा में है। के एन पी के बारे में देख लेते हैं तो ये राष्ट्रीय उद्यान पूर्वी हिमालयी जैव विविधता हॉटस्पॉट का हिस्सा है। ये ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर और कार्बी आंगलोंग पहाड़ियों के दक्षिण में स्थित है। इसे 1985 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल के रूप में घोषित किया था और यहाँ इस उद्यान में एक सींग वाले गेंडे की विश्व में सर्वाधिक आबादी पाई जाती है। वनस्पतियों में यहाँ पर जलोढ़ घास के मैदान से लेकर उष्णकटिबंधीय आदि सदाबहार वन तक यहाँ शामिल हैं, पाए जाते हैं। मतलब जीव जंतुओं में यहाँ पर हुवाक, हुलाक, गिबन, बाघ, तेंदुआ, भारतीय हाथी, स्लॉथ बियर यानी भालू आदि यहाँ पर पाए जाते हैं। हमारा अगला आर्टिकल है राज्यपाल की शक्तियों के बारे में। तो अभी प्रेमचंद्र प्रेमचंद्रन की जोतबाद में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है कि एक विश्वविद्यालय में कुलपति के रूप में राज्यपाल अपनी विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करते हुए मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं है। संविधान के अनुच्छेद एक में राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियों के बारे में उल्लेख करा गया है। मतलब ये एक अन्य विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यदि राज्यपाल राज्य विधानमंडल द्वारा पारित किसी भी विधेयक को पुनर्विचार के लिए भेजता है तो राज्य विधानमंडल उस विधेयक को पुनः पारित करके राज्यपाल के पास भेजता है, तब राज्यपाल उस विधेयक को राष्ट्रपति के लिए आरक्षित नहीं रख सकता है। अनुच्छेद 200 के तहत विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक के मामले में राज्यपाल के पास चार विकल्प होते हैं। ये चार विकल्प कौन से होते हैं? इसमें होता है कि भाई या तो वह विधेयक पर अनुमति दे दे और या वह विधेयक पर अपनी अनुमति को रोक दे, या विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटा दे, और या विधेयक को राष्ट्रपति के लिए विचार करने के लिए आरक्षित भी ये रख सकता है। हमारा अगला आर्टिकल है सेलम कॉन्ट्रैक्ट बाइनरी उपग्रह के बारे में। तो आइए देखते हैं। अभी अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ ने क्षुद्र ग्रह डिकीनेस के उपग्रह का नाम सेलम रखा है, जिसका अर्थ होता है शांति। सेलम की खोज नासा के लूसी मिशन ने की थी। ये अब तक खोजा गया सबसे पहला कॉन्टैक्ट बाइनरी उपग्रह है। कॉन्टैक्ट बाइनरी सिस्टम में दो खगोलीय पिंड इतने करीब होते हैं कि इनकी सतह एक दूसरे को स्पर्श करती है, जैसे कि ये इसमें दिखाया गया है। ये इसमें ये बना है ये इमेज, इसमें देखो एक दूसरे की सतह एक दूसरे के एकदम करीब चिपटी हुई है। लूसी मिशन को 2021 में लॉन्च किया गया था और ये बृहस्पति के ट्रोजन क्षुद्रग्रह का अध्ययन करने वाला पहला अंतरिक्ष मिशन है। ट्रोजन लघु पिंड होते हैं जो प्रारंभिक सौर मंडल के अवशेष हैं। ये ट्रोजन बृहस्पति की कक्षा में दो आसमान समूहों में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। इसमें एक समूह वनस्पति से आगे और दूसरा बृहस्पति होता है। हमारा अगला आर्टिकल है leadership group for industry transition के बारे में, यानी L E A D I T two point zero के बारे में। तो भारत के प्रधानमंत्री और स्वीडन के प्रधानमंत्री ने अभी संयुक्त रूप से एल लीड I T के चरण सेकंड की शुरुआत की है। तो लीड I T के प्रथम चरण की शुरुआत 2019 में भारत और स्वीडन के संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्य जो कार्रवाई शिखर सम्मेलन में की गई थी। इसका उद्देश्य 2050 तक जो भारी उद्योग हैं उनको नेट जीरो उत्सर्जन के लक्ष्य को हासिल करना है। इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए देश कंपनियों और उद्योग विशेषज्ञों को ये मंच पर एक मंच पर लाता है। लीड I T two point zero इसमें निम्नलिखित पर अपना ध्यान केंद्रित करता है। इसमें समावेशी एवं जस्ट इंडस्ट्री ट्रांजिशन, निम्न कार्बन उत्सर्जन जो होने वाली प्रौद्योगिकी का विकास और हस्तांतरण, विकसित देशों से उभरती अर्थव्यवस्थाओं में प्रौद्योगिकी का हस्तांतरण, और भारत और स्वीडन ने इंडस्ट्री ट्रांजिशन प्लेटफॉर्म की भी शुरुआत की है। ये प्लेटफॉर्म दोनों देशों की सरकारों, उद्योगों, प्रौद्योगिकी प्रदाताओं, शोधकर्ताओं और थिंक टैंक को भी जोड़ेगा। हमारा अगला आर्टिकल है एंथ्रोबोट्स के बारे में। तो अभी वैज्ञानिकों ने एंथ्रोबोट्स विकसित किए हैं, तो ये देख लेते हैं एंथ्रोबोट्स क्या होते हैं। तो ये मानव कोशिकाओं से बने छोटे रोबोट हैं जो ये क्षतिग्रस्त तंत्रिका ऊतक की मरम्मत करने में सक्षम है। इन्हें आनुवंशिक संशोधनों के बिना वयस्क मानव कोशिकाओं से बनाया जा सकता है। इन्हें आपस में जोड़कर सुपरबॉट बनाया जा सकता है। एंथ्रोबोट्स का विकास पुनर्योजित चिकित्सा के लिए एक महत्वपूर्ण प्रगति का प्रतिनिधित्व करता है। पुनर्योजी चिकित्सा ये मानव की सामान्य गतिविधि को पुनर्बहाल करने या स्थापित करने के लिए मानव कोशिकाओं, उनके ऊतकों या अंगों को बदलने या पुनर्जीवित करने की प्रक्रिया है। एंथ्रोबोट्स जेनोबोट्स से भिन्न होते हैं। जेनोबोट्स मेढक की भ्रूण स्टेम कोशिकाओं से प्राप्त होते हैं। तो आज के हमारे सारे आर्टिकल फिनिश हो गए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.